Hello friends, welcome my YouTube channel. चलिए आज मैं आपको इस ड्रेस के साथ की कैप बनाना बताती हूँ। ये ड्रेस हमारे चार नंबर Kanha ji की है और कैप भी हम चार नंबर Kanha ji के लिए बनाएँगे। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने दो कलर ऊन ली है। जो कलर हमने ड्रेस में लगाए हैं वो कलर हम कैप में लगाएँगे। और ये ग्यारह नंबर सिलाई ली है, जिसमें मैंने कैप के लिए बीस फंदा डाले हुए हैं। सबसे पहले हम चार सिलाई उल्टी बनाएँगे। ये देखिए इस तरह चार सिलाई हम उल्टी उल्टी बनाएँगे। दोनों तरफ की हम चार सिलाई उल्टी उल्टी बना लेते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। इसी तरह हम चार चार सिलाई दोनों तरफ की उल्टी उल्टी बनाएंगे। ये देखिए हमने चार सिलाई बना ली हैं। अब हम सीधी सिलाई पर हैं। कैप हम पंखुड़ी वाली बना रहे हैं। इसके लिए हम हमें एक सिलाई पर फंदे बढ़ाने होंगे। ये देखिए फंदे हमें जाली वाले बढ़ाने हैं। ये देखिए एक बार धागा अपनी तरफ और इस तरह से हम फंदे बढ़ा लेंगे। जिस तरह हम जाली बढ़ाते हैं बनाते हैं उसी तरह से हमें हर एक फंदे में फंदा बढ़ाना है। तो चलिए हम इसी तरह से फंदे बढ़ा लेते हैं और उल्टी सिलाई को उल्टा ही बनाएंगे। अब अब हम सीधी सिलाई पर हैं। सीधी सिलाई पर अब हम यहाँ से दो सिलाई सीधी सीधी बनाएंगे। ये देखो इस तरह हमें यहाँ पे दो सिलाई सीधी सीधी बनानी है। ये दोनों तरफ की हमारी चार सिलाई होंगी।
ये वाला डिज़ाइन हम कैप में बनाएँगे जो हमने ड्रेस में बनाया है। तो चलिए इसी तरह हम चार सिलाई कंप्लीट कर लेते हैं, दो सिलाई सीधी और दो सिलाई उल्टी। ये देखिए हमने चार सिलाई बना ली है। अब यहाँ से हम दूसरा कलर लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पे हम एक फंदा वाइट से बुनेंगे, एक फंदा पिंक से बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करते जाएंगे। ये देखिए एक धागा पिंक, एक धागा वाइट से बना रहे हैं। इसी तरह हम पूरी सिलाई को कंप्लीट कर लेते हैं। ये बनाने में बहुत ही आसान है। ये देखिए हमने सीधी सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब हम उल्टी सिलाई पर हैं। उल्टी सिलाई पर हम उल्टी तरफ से फंदे सीधे बनाएंगे और पिंक का धागा पिंक से बनाएंगे, वाइट का धागा वाइट से बनाएंगे। ये देखिए धागे को आगे की तरफ करते जाएंगे। इसी तरह हम पूरी सिलाई को बनाएंगे। ये देखिए इसी तरह हम बनाते जाएंगे। ये देखिए अब हम सीधी सिलाई पर हैं। ये देखिए हमारा डिज़ाइन इस तरह से बनके तैयार हुआ है। सीधी सिलाई पर है। सीधी सिलाई पर सारे फंदों को हम सीधा ही वाइट से बनाएंगे।
यहाँ से हमें सारे फंदे वाइट से ही बनाने हैं। इसी तरह से हम दो सिलाई सीधी बनाएँगे, दो सिलाई उल्टी बनाएँगे। ये हमारी चार सिलाई हो जाएँगी दोनों तरफ़ की। तो चलिए हम इसी तरह से चार सिलाई बना लेते हैं। दो सिलाई उल्टी, दो सिलाई सीधी, इसी तरह से हमें बनाना है। ये देखिए हमने दोनों तरफ़ की चार सिलाई बना ली है। अब अब उल्टी सिलाई पर हैं। उल्टी सिलाई पर अब हमें सारे फन, एक एक फंदा घटाना है। हर एक फंदे पर एक फंदा घटाना है। जिस तरह से हमने यहाँ पे फंदे बढ़ाए थे, उसी तरह से हम यहाँ पे फंदे घटाएँगे। ये देखो, पहला फंदा उतारेंगे, दो का एक फंदा करके घटा देंगे। हमें सारे फंदे नहीं घटाने हैं, दो का एक करके एक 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 फंदा हमें घटाते जाना है। इसी तरह से दो का एक करके हमें फंदे घटाते जाना है। ये देखिए, यहाँ पे हमारे उतने ही फंदे रह जाएँगे जितने फंदे हमने नीचे से कैप में डाले थे। ये देखिए, ये बनाने में बहुत ही आसान है और दिखने में भी बहुत ही सुंदर लगती है। आप इसे बहुत ही आसान तरीके से बना सकती हैं। ये देखिए, हमने दो का एक करके एक एक फंदा घटा घटा दिया है। ये देखिए, ये हमारे बीस फंदे रह गए हैं। अब हम यहाँ से दो सिलाई सीधी बनाएँगे और दो सिलाई उल्टी बनाएँगे।
ये देखिए, इसी तरह हम दो सिलाई उल्टी और दो सिलाई सीधी बना लेते हैं। ये हमारी चार सिलाई हो जाएंगी। हमने सारी कैप सीधी और उल्टी सिलाइयों से ही बनाई है। इसी इसी तरह से हम तीन सिलाई और बना लेते हैं। ये देखिए, हमने चार सिलाई बनाने के बाद पिंक से दो सिलाई बनाई है। दो सिलाई बना, अब हम यहाँ यहाँ पे दो का एक करके एक एक फंदा घटा लेते हैं। हमें सारे फंदे नहीं घटाने हैं, दो का एक कर, करके एक एक फंदा, एक एक फंदा ही घटाना है। हमारी कैप बनकर तैयार हो गई है। ये बहुत ही आसानी से बनाई जा सकती है। ये देखिए, हमने दो का एक करके सारे फंदे घटा लिए हैं। ये हमारे अब दस फंदे रह गए हैं। ये देखिए, इन्हें हमें घटाना नहीं है, इन्हें हमें सुई में धागा करके इस तरह सुई में सारे फंदों को एक साथ भर लेंगे। इस तरह से हम सारे फंदों को एक साथ भर लेते हैं। इसके बाद सारे फंदों को एक बार एक बार करके इस तरह से खींच लेते हैं। ये देखिए, अब हम कैप की पंखुड़ी पे सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, ये हमारी कैप की पंखुड़ी है, यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। इसके लिए हम सफ़ेद धागे में सुई का धागा लगाएंगे। ये देखिए, अब हम कैप की पंखुड़ी को सिलते हैं। इस तरह से हम कैप की पंखुड़ी को सिल लेंगे।
ये हमारी कैप की पंखुड़ी बन जाएगी। इस तरह से हम इसे सिल लेते हैं। ये देखिए, हमने कैप की पंखुड़ी सिली है। अब हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। तो चलिए अब हम यहाँ पे सिलाई लगा लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कैप बनकर तैयार हो गई है। दिखने में ये कितनी सुंदर लग रही है। ये आप दोनों तरफ से देख सकते हैं। ये अंदर से काफ़ी गहरी है, जो Kanha ji को आराम से पहनाई जा सकती है। ये देखिए, ये कितनी सुंदर लग रही है। प्लीज़ आपको अगर हमारी कैप पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको Kanha ji की कैप कैसी लगी।